Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी, आप जानते हैं तो राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी की बात करने वाले हैं। जो भी अवध यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट है, BSc sorry BCom first year के स्टूडेंट है, चाहे BA Bsc Bcom आप किसी में भी हो, तो मैंने 2022 में आने वाले क्वेश्चन दिए हैं। आप उन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस लाओगे, मतलब कि आप टॉपर बन रहे आ रहे हो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख लो। यदि आप हमारे नोट्स को डाउनलोड करने वाले हैं तो भी हमने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जाके आप देखो। आप BCom 1st सेमेस्टर में है तो आप फर्स्ट सेमेस्टर में टिक करिए, वहां सारे आपको लिंक मिल जाएंगे। सामने लिंक पर टच करोगे आपको सारी पीडीएफ मिल जाएंगी। पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना और अच्छे तैयारी करनी है, ठीक है। और आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखना है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। BA first year second year third year 2021 में आने वाले क्वेश्चन, 2022 में आने वाले क्वेश्चन, ऐसे ही 2023 में आने वाले क्वेश्चन भी हम आपको प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। तो आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, Paper Hacker आपके साथ हमेशा रहेगा और जो क्वेश्चन बताता है वही पेपर में आता है। आप चैनल को इस बात को याद रख लेना है। और मैंने जो आज के वीडियो में देखने वाले हैं BCom 1st सेमेस्टर की 2022 का पेपर है, नई शिक्षा नीति के अनुसार आप देख सकते हैं। और ये जो पेपर है वो आपको बता दिया है बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का पेपर हुआ है जो आपका 75 नंबर का है। आप देख सकते हैं 3 घंटे में सोल्यूशन करना है। और मैंने जो आपके लिए 2022 में आने वाले क्वेश्चन दिए थे, आप देख सकते हैं कि बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में कितना फंसा है। लिंक मैंने उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, सबसे ऊपर वीडियो आपको मिल जाएगा बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का, आप उसको बस पढ़ के चले जाइए। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है इन क्वेश्चनों को आप देख के जाते हैं तो, ठीक है। अब आप देख लो, अब यहां मैं आपको बताने वाला हूं सारे, आपको देखो एक बार याद करना, जो भी आपका पेपर हुआ करे, आप पेपर की पीडीएफ को हमारे साथ पीडीएफ को या फिर आप हमें क्या करना है, पीडीएफ को भेज देना है, या फिर आप आपको फोटो मतलब पिक्चर मतलब फोटो भेज सकते हैं, पिक भेज सकते हैं अपना पेपर का खींच के, ठीक है। और उसमें नीचे आप सिंपल लिख दीजिए। और ये जो पेपर भेजा है वो हमें ठीक है, अमन अमन जी ने भेजा है, अमन उनका नाम है, उन्होंने इस पेपर को भेजा है हमारे लिए। और आप भी यदि आप यार अपना नाम यहाँ बुलवाना चाहते हैं तो आप आ, पेपर को तुरंत जैसा हुआ करें, आप हमें हमारे व्हाट्सअप नंबर आपको पता होगा 70373278 और 38 पर तुरंत आप उस पेपर को भेज दिया करो। जो भी पेपर हुआ करे, चाहे हाई स्कूल का हो, इंटर का हो, BA Bsc BCom MMSc MCom, जो भी है, बीएड है, बीटीसी है, ठीक है, डीएलएड वगैरह, जो भी पेपर आपका होता है, किसी भी का भी हो, आप हमें भेजा करो, हम उसका एक्सप्लेन करके आपको बताएंगे। अब यहाँ बात करने वाले हैं खंड नंबर ए की, सेक्शन ए में। अब यहाँ देखो बोला गया है कि दो, आप देखो यहाँ कह रहे हैं आपको सभी प्रश्नों के करना अनिवार्य है, आपको प्रत्येक प्रश्न 2 नंबर का होगा और जो आंसर आप लिखोगे प्रत्येक क्वेश्चन का वो 50 शब्दों में दोगे। तो यह बोला गया है कि आप ज्यादा बड़ा करने की जरूरत नहीं है क्वेश्चन को, 50 शब्दों में आंसर दीजिए, ये हमसे पूछा गया है। यदि हम बात करें इस क्वेश्चन की, पहले क्वेश्चन की बात की जाए, पहले क्वेश्चन में 5 खंड दे रखे हैं, जैसे कि बोला पेशे से आप क्या समझते हैं, ये पूरा क्वेश्चन फंसा है जो हमने आपको इंपोर्टेंट दिया था। वेर हम देखो, हम बता सकते हैं कि हम झंडा गाड़ते हैं, जहां बोलते हैं ना हमारा हमारा झंडा गाड़ते हैं, समझ रहे हो ना। अब यहां देख सकते हो कि व्यवसाय देखो कह रहा है व्यवसाय को परिभाषित कीजिए, मतलब बिजनेस की परिभाषा, पूरा क्वेश्चन फंसा है। दो नंबर का देखो ये फंसा, दो नंबर का ये फंसा, चार नंबर का हो गया, चलो नीचे चलो। अब देखो आपको हमें कितना करना है बेटा, यहाँ पांच क्वेश्चन करना है। देखो पांच क्वेश्चन हमसे, हमसे बोल रहा है, यहाँ देखो यहाँ कह रहा है सभी प्रश्न कीजिए, प्रत्येक दो नंबर का है, प्रत्येक दो नंबर का है, दस क्वेश्चन है। देखो दस क्वेश्चन आपको करना है, दस क्वेश्चन दे रखे, दो दो नंबर के बीस नंबर के हो जाते हैं, ठीक है। तो आपको कितने करने हैं भाई, दस क्वेश्चन करना है। देखो अब यहाँ मैं आपको बता दूं, थोड़ा जूमिंग करके दिखा देता हूं ताकि क्वेश्चन आपको साफ दिखाई दे। तीसरा क्वेश्चन जो है वो है प्रवर्तक किसे कहते हैं। प्रवर्तक के बारे में ये क्वेश्चन पूरा फंसा है, दो नंबर का देख लीजिए। सारी वीडियो में आपको देखने को मिलेगा, जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए हैं वो वीडियो में देखने को मिलेंगे, आप देख लेना। और यहाँ देखो संयुक्त जो कह सकते हैं स्कंद कंपनी क्या होती है, संयुक्त स्कंद कंपनी की बात करने वाले हैं, तो आप उसके बाद में अब देखो आपको नेक्स्ट जो पेपर क्वेश्चन पूछा गया वो पूछा गया है संयुक्त स्कंदन कंपनी क्या होती है। मैं एक बार चेक कर लेता हूं ये क्वेश्चन मैंने आपको इंपॉर्टेंट दिया था या फिर नहीं दिया था, तो मैं यहाँ चेक करते हैं। देखिए जो क्वेश्चन दे रखा है, अभी एक बार मैं यहाँ जस्ट मोमेंट देख लेता हूँ, जो आपकी वीडियो बनी हुई है उसको से मैं आप चेक कर रहा हूँ, ठीक है। वो मैंने सारे जो मेरा नोट्स बना हुआ है इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का, उनसे मैं चेक करके आपको बता रहा हूँ। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको इंपॉर्टेंट नहीं दिया था, तो आपको इसको छोड़ दीजिएगा। और यहाँ देखो कह रहा है एकल व्यक्ति कंपनी को परिभाषित कीजिए। एकल व्यक्ति कंपनी का मतलब जो एक व्यक्ति उस व्यक्ति कंपनी को चलाता है, ये पूरा क्वेश्चन फंसा है। एकल सुविधा साधन क्या होता है, एकल सुविधा साधन की बात की गई है, तो ये भी क्वेश्चन मैंने आपको जो सुविधा की बात की जाए, एकल सुविधा की बात नहीं की गई थी, और व्यावसायिक इकाई की बात की थी मैंने क्वेश्चन में कि व्यावसायिक इकाई क्या होती है, ये बात की गई थी भाई, ठीक है। और इसको हम जैसे एकल और मैंने एकांकी व्यापार के बारे में बोला गया, लेकिन एका एकल सुविधा साधन के बारे में नहीं बताया था, तो उसको छोड़ देते हैं। यहाँ बोला गया व्यावसायिक इकाई के आधार सॉरी आकार को मापने के लिए जो उपलब्ध मानदंड है वो कौन कौन से हैं व्यावसायिक इकाई को। तो मैंने आपको इंपोर्टेंट दिया था कि व्यावसायिक इकाई जो है, ठीक है, व्यावसायिक जो इकाई है उससे आप क्या आशय है और उसको प्रभावित करने वाले तत्व कौन कौन से हैं, मैंने ये आपसे दिया। और तो व्यावसायिक इकाई को जब पढ़ोगे प्रभावित करने वाले तत्व, तो वही आकार मापने के लिए जो मानदंड है वो वही आपको देखने को मिलेगा जहां परिभाषा पढ़ेंगे आप। तो ये क्वेश्चन पूरा फंसा है, ठीक है। आप कैसे है सेलुलर जो का निर्माण कैसे होता है ये हमसे पूछा गया है, तो सेलुलर के बारे में हमने इंपॉर्टेंट नहीं दिया था, आप इस क्वेश्चन को यहाँ छोड़ सकते हैं, ठीक है, छोड़ सकते हैं। उसके बाद में है व्यावसायिक संयोजन, ये पूरा क्वेश्चन फंसा है, दो नंबर का आप देख सकते हैं। और वही बात की जाए युक्तिकरण के गुणों का वर्णन करना है, तो युक्तिकरण के गुणों की बात की गई है यहाँ, तो मैं एक मिनट देख लेता हूँ युक्तिकरण के बारे में मैंने दिया है या फिर नहीं दिया है। शायद मैंने ये क्वेश्चन जरूर दिया होगा, राष्ट्रीयकरण के बारे में दिया है, विवेकीकरण के बारे में दिया है, लेकिन मैंने जो युक्तिकरण है उसके बारे में विवेकीकरण तो दिया है, लेकिन युक्तिकरण के बारे व्यक्तिकरण के बारे में मैंने नहीं दिया, तो इसको छोड़ देना, ठीक है। तो व्यक्तिकरण के नहीं, ठीक है, युक्तिकरण के बारे में नहीं दिया है, विवेकीकरण के बारे में दिया था मैंने, तो ये क्वेश्चन छोड़ देना है। अब यदि मैं चेक करता हूँ, ध्यान से देखिएगा, एक बार ध्यान से देखिएगा, ये देखो कितने क्वेश्चन फंसे हैं, तो दोनों क्वेश्चन फंसे हैं, एक दो, ठीक है, दो क्वेश्चन ये हो गए, और ये दोबारा तीन हो गया, ये चार हो गया, ठीक है, ये पाँच हो गया, पाँच, और उसके बाद में ये छः क्वेश्चन, छः क्वेश्चन फंसे हैं बेटा, और छः दूनी बारह, मतलब कि बारह नंबर के आपके यहाँ फंस जाते हैं। यदि हम सेक्शन नंबर बी में जाते हैं तो आपको फाइव क्वेश्चन करने के लिए बोल रहा है, और सात नंबर का एक क्वेश्चन है, मतलब कि पैंतीस नंबर का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। दो सौ शब्दों में आपको आंसर देना है, ज़्यादा देने की जरूरत नहीं है, ये हमसे बोला जा रहा है। अब देखते हैं इस क्वेश्चन को, देखिए दूसरा क्वेश्चन बोला गया है व्यवसाय किस प्रकार किस प्रकार पेशे से भिन्न है, मतलब जो व्यवसाय होता है, जो बिजनेस होता है, वो किस तरीके से, ठीक है, डिफरेंट होता है आपसे पेशे से, मतलब जो पेशा करते हैं हम लोग, कोई एक पेशा होता है पैसा कमाने का, मतलब चोरी करने का हमारा पेशा है, वो चीज़ बोला गया है, ठीक है। तो प्रोफेशन की बात की गई है, हमारा एक प्रोफेशन है कि भाई मैं ये काम करता हूँ, ठीक है, तो वो चीज़ है, पेशा है ये हमारा, कहते हैं ना डांका डालना पेशा है हमारा, तो वो चीज़ है। तो बिजनेस और पेशे में क्या भिन्नता है वो आपसे पूछी गई है। उसके बाद में बात की जाए दूसरा क्वेश्चन, यदि आप ये क्वेश्चन नहीं करना चाहते तो छोड़ सकते हैं, पांच क्वेश्चन आपको करना है। उद्योग और वाणिज्य में अंतर आपसे पूछा गया है, यदि आपको करना है तो कर सकते हैं, वरना छोड़ सकते हैं। उसके बाद में है सहकारी समिति क्या होता है, ये पूरा क्वेश्चन फंसा है, देख सकते हो। प्रबंधक के प्रकार के बारे में पूरा क्वेश्चन पता है। वेबर वेबर के षड्यंत्र स्थान के बारे में पूरा क्वेश्चन फंसा है, देखिए षड्यंत्र के बारे में ये क्वेश्चन पूरा दिया था मैंने आपको, इंपॉर्टेंट। वहीं बात की जाए षड्यंत्र अवस्थित सिद्धांत के बारे में, ठीक है, लंबा क्षैतिज और विकर्ण, इसके बारे में संयोजन के बारे में नहीं दिया था, लेकिन आपसे केवल ये पूछा क्या बताया था कि व्यावसायिक संयोजन से आप क्या समझते हैं, उनके प्रकारों को देखिए, उनके प्रकारों को याद करिए। तो आप आपको जानते हैं लंबा छड़ा और विकर्ण, ये पूरा फंस जाएगा वहीं की वहीं, आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में हाँ सॉरी, लंबवत और वृत्तीय और क्षैतिज तो दिया था, क्षैतिज दिया था, लंबवत दिया था, लेकिन विकर्ण वाला नहीं दिया था मैंने, विकर्ण वाला आपको नहीं दिया था, ये वाला, तो बाकी ये छूट गया, बाकी ये तीनों फंसे हैं, तो आप देख सकते हैं सात नंबर का ये क्वेश्चन फंस जाता है। राष्ट्रीयकरण और युक्तिकरण के मध्य अंतर पूरा क्वेश्चन फंसा है। राष्ट्रीयकरण मैंने आपको इंपॉर्टेंट दिया, युक्तिकरण नहीं दिया था, युक्तिकरण के मैंने मैंने दिया था विवेकीकरण, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका आधा फंस चुका है, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन पूरे के पूरे फंसे हैं, आप लगा सकते हैं। देखिए मैं आपको दोबारा से काउंट करके दिखा देता हूँ। देखो एक क्वेश्चन ये फंसा है, उसके बाद में ये ये क्वेश्चन नहीं फंसा था, ये दूसरा फंसा है, तीसरा फंसा है, देखिए चौथा फंसा है, ठीक है, और उसके बाद में पांचवा फंसा है देखिए, और पांचवें के बाद ये पूरा क्वेश्चन आठवां फंसा है, तो वहाँ छः हो जाएंगे, छः और आधा ये फंसा है, छः मतलब हमसे पांच क्वेश्चन बोला है और हमारे साढ़े सात क्वेश्चन फंसे हैं। तो आप जो चाहें पांच क्वेश्चन कर सकते हैं, जो भी आपको याद हो। यदि हम सेक्शन नंबर सी में जाते हैं तो सेक्शन नंबर सी में देखो हम जो बोलते हैं वही होता है, और पेपर 2022 का आप देने वाले हैं आगे किसी भी यूनिवर्सिटी से, यूपी या मध्य प्रदेश, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दो। कोई भी दिक्कत है तो कॉमेंट सेक्शन में हमें पूछ लेना। अब देखो बात करते हैं, यहाँ दो दो क्वेश्चनों के आपको आंसर देना है। यहाँ बोला गया है आपको, देखो दस नंबर का एक क्वेश्चन होगा, यहाँ सिंपल बोला गया है, और दो क्वेश्चन आपके आंसर देने बीस नंबर के हो जाएंगे। चलो देख लेते हैं कौन कौन से क्वेश्चन हमसे पूछे गए हैं। यहाँ बात की जाए दो क्वेश्चनों के आपको आंसर देना है, और यहाँ देखो सिंपल तरीके से बोला गया है कि आप पहला क्वेश्चन जो है वो है व्यापार संयुक्तिकरण की विभिन्न तकनीकों का वर्णन करिए और व्यापार संयुक्तिकरण के दोष को बताइए, ये क्वेश्चन पूछा गया। वहीं ग्यारहवां जो क्वेश्चन पूछा गया वो पूछा गया व्यापार समाज पर का दर्पण आपको बताना है, व्यापार समाज का दर्पण है। इस कथन के प्रकाश में व्यवसाय की जो अवधारणा, कार्यक्षेत्र और महत्व को इंगित कीजिए। आपसे ये पूछा क्वेश्चन पूछा गया, देख सकते हैं एक बार, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है कि जो व्यापार समाज है उसको दर्पण बताना है। तो व्यापार मैंने आपको केवल ये व्यापार समाज के बारे में नहीं बताया था, व्यवसाय के बारे में बताया था। समझ रहे हैं ना मेरी बात को? तो कुछ क्वेश्चन पॉइंट्स है वो आपको हट चुके हैं, तो इसको हम छोड़ दीजिएगा इस क्वेश्चन को। यहाँ बात करें प्रबंधक से आप क्या समझते हैं, कर्तव्य उनके, तो प्रबंधक जो होता है, प्रबंधक किसी कार्य को करता है, उससे आप क्या समझते हैं, ये हमसे पूछा गया है। तो प्रबंधक के बारे में आप नोट कर लीजिए, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और ये कई बार पूछा जाता है। आप दो हज़ार बाईस तेईस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप इस क्वेश्चन को नोट करके चलिए, ठीक है। समझ रहे हैं मेरी बात को, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या रहेगा बेटा, देखो मैं भी यहाँ नोट कर देता हूँ ताकि आपको आगे जो भी क्वेश्चन बताऊंगा 2000, ठीक है, 2023 में, 2024 में, तो आप उसको आसानी से बता सकूं, ठीक है, और कोई दिक्कत ना हो, आप अच्छे नंबर से पास हो सकें। ऐसे मैं, मैं आपको देखता हूं तो वो मैं नोट करके तो वो चलता हूं ताकि आपको अगले कोई दिक्कत ना हो, ठीक है, हम मैं आपको हर क्वेश्चन का सटीक आंसर बता सकूं और सटीक जानकारी दे सकूं। वही बात करें व्यावसायिक इकाई क्या होती है, उनके लघुत्तम इकाई के आधार के बारे में ये क्वेश्चन पूछा गया, आप देख सकते हैं। और उसके बाद में इतने क्वेश्चन थे, आपको दो क्वेश्चन करना था, आप देख सकते हो दस से लेकर तेरह क्वेश्चन है, मतलब कि आपको चार क्वेश्चन दे रखे हैं, चार क्वेश्चन में दो क्वेश्चन करना था। जो भी आपको दिल करे वो इस क्वेश्चन को आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं, आंसर दे सकते हैं, आप देख सकते हैं। तो आज की वीडियो आपको कैसे लगी कॉमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेंगे Paper Hacker को, और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करेंगे। और पेपर जैसा ही होता है आपका, किसी भी कहीं से भी है, किसी से कोई सा भी पेपर है, आप हमारे सेवन जीरो थ्री सेवन थ्री टू, ठीक है, सेवन एट और थ्री एट पर तुरंत आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर देंगे, मतलब कि भेज देंगे उसको, फोटो भेज दो, या फिर आप हमारे पीडीएफ बनाकर भी भेज सकते हैं, ठीक है, या फिर आप उसका पिक भेज सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हम दोनों तरीके से एक्सेप्ट करेंगे और उसको वीडियो बनाएंगे। और ये पेपर जो भेजा था वो अमन जी ने भेजा था, ठीक है, ठीक है, जो आपका अमन जी ने भेजा था तो उनका मैंने ये सोल्यूशन कर दिया। तो आप भी अपना देखो, मैं आपका नाम लूंगा यहाँ, जो भी पेपर भेजेगा, तो इस बात को याद रखना। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you for watching video, bye bye.